तो दोस्तों लंबे समय के इंतजार के बाद KGF चैप्टर 2 थिएटर्स में आ चुकी है, जिसका मैंने पहला शो देखा जो कि 9:45 का था। क्या करें, हमारे यहाँ पहला शो ही इसी टाइम रिलीज होता है। और मैं जानता हूं आप ये सोच रहे होंगे कि वीडियो इतनी लेट क्यों आई। वीडियो लेट आने की वजह से मैं आप सबसे माफी मांगता हूं, क्योंकि मेरी अभी कुछ मजबूरियां हैं जिनकी वजह से मेरी वीडियोज लेट आ रही हैं, जो कि आगे जाके ठीक रहेगा, इसलिए बेफिक्र रहिए। और मैं आपको स्पॉइलर फ्री review देने वाला हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको KGF चैप्टर 1 का छोटा सा रिकैप दे देता हूं। हमें KGF चैप्टर 1 में रॉकी के बचपन से लेकर छोटी मोटी गैंग और kgf तक पहुंचने का स्ट्रगल दिखाया जाता है, जहां वो पहुंचकर लोगों की हेल्प करता है और गरुड़ा को मारकर वहां पर राज करता है। और सच बताऊं तो चैप्टर 1 में रॉकी के kgf जाने के बाद वाली स्टोरी ने ही लोगों को ज्यादा पागल बनाया था, इसीलिए चैप्टर 2 का लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। अब इस फिल्म को देखने से पहले आपको KGF चैप्टर 1 को देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि फिल्म बिल्कुल वहीं पे स्टार्ट होती है जहां पर पहला पार्ट खत्म हुआ था। और चैप्टर 2 में आपको सब मिलेगा, इमोशन, ड्रामा, एक्शन और सस्पेंस, क्योंकि ये फिल्म आपको एक्साइटेड तो करती ही है और थोड़े बहुत सीन में आपको इमोशनल भी करती है। और KGF चैप्टर 2 में वो छोटी छोटी कमियों को भी दूर करने की कोशिश की है जो चैप्टर 1 में थी। मतलब जो चैप्टर 1 के फाइट सीन्स जो चोपी फील हो रहे थे, वो चीज इसमें नहीं थी, बस कुछ एक सीन्स को छोड़कर। फिल्म की डायरेक्शन कमाल की है और जो पहले पार्ट और दूसरे पार्ट की कंटिन्यूटी बनाई गई है वो भी काबिल तारीफ है। और चैप्टर 2 में विलन को काफी अच्छे से दिखाया गया है, जिसकी कमी चैप्टर 1 में थी। मतलब चैप्टर 2 में ऑडियंस विलन के साथ काफी अच्छे से कनेक्ट हो जाती है और साथ ही विलन हीरो की टक्कर का दिखाया गया है। मतलब sanjaydutt के किरदार ने काफी कमाल की परफॉर्मेंस दी है और विलन के किरदार में उन्होंने जान डाल दी है। और जो sanjaydutt के लुक को वाइकिंग से कॉपी बताया जा रहा था, उसे फिल्म में काफी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गया है, इसलिए आपको फिल्म देखते समय वो कॉपी वाली फीलिंग आएगी ही नहीं। और अगर raveenatandon की बात करें, बेशक से उन्हें फिल्म में कम दिखाया गया हो, लेकिन वो अपने किरदार से सभी का दिल जीत लेती है। मतलब पूरी फिल्म रॉकी के आसपास चलती है, लेकिन फिर भी रवीना अपनी एक्टिंग का कमाल दिखा ही देती है। और अगर इस फिल्म के बैकग्राउंड Music की बात करें तो बैकग्राउंड Music इस फिल्म की जान है, जो कि पूरी फिल्म में बजता रहता है और काफी अमेजिंग भी लगता है। लेकिन वही Music कुछ कुछ जगह पर कमियां भी क्रिएट कर देता है, क्योंकि Music के लाउड होने की वजह से कुछ जगह के डायलॉग्स जो हैं वो Music के नीचे दब जाते हैं। बाकी फिल्म का स्क्रीन प्ले काफी अच्छा है और डायलॉग्स भी काफी दमदार लिखे गए हैं और सभी की परफॉर्मेंस भी कमाल की है। और याद रखना कि फिल्म के खत्म होने के तुरंत बाद ही बाहर मत निकल जाना, वरना आप फिल्म के मिड क्रेडिट सीन को मिस कर देंगे और फिर बाद में आपको पछतावा होगा। इसलिए बैठे रहना, आपको सरप्राइज मिलने वाला है। इसलिए जाओ फिल्म को एंजॉय करो, बस ज्यादा दिमाग मत लगाना, वरना इसमें कुछ सीन्स आपको पसंद नहीं आएंगे, क्योंकि वो सीन बिना सिर पैर के हैं। अगर आप उन्हें इग्नोर कर दोगे तो आपको फिल्म पसंद आएगी। मुझे भी फिल्म पसंद आई, बस इन चीजों को छोड़कर। अब मैं आपको यहां स्पॉइलर नहीं देना चाहता, इसलिए ये सब मैं आप पर छोड़ता हूं कि आप उन सीन्स के बारे में क्या सोचते हो। वैसे आपको फिल्म पसंद आएगी अगर आपको चैप्टर 1 पसंद आया है तो। और अगर आपने फिल्म देख ली है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा कि आपको फिल्म कैसी लगी। और अगर आपको मेरा ये review अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक मार दो और दोस्तों में शेयर भी कर दो। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्टे ट्यून, गुड बाय।